नमस्कार दोस्तों, welcome to one exam class. देखिए 2020 में किस प्रकार की reasoning पूछी जा रही है, इसे देखने के लिए आज हम आपको SSC cgl tier 1 का जो भी आपका 2020 में पेपर संपन्न हुआ था उसके 25 महत्वपूर्ण reasoning क्वेश्चन कराने जा रहे हैं। अगर आप रेलवे NTPC की तैयारी करें जिसका एग्जाम जल्दी आपका होने वाला है, रेलवे group D की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी के अदर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आपका ये लक्ष्य होना चाहिए कि इन 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों में से कम से कम आपको 20 प्रश्न और सही करने हैं। आज का देखिए हमारा पहला प्रश्न है, दिए गए पैटर्न को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या का चयन करें जो प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आती है। ये पूरा पैटर्न आपको दिया गया है, पैटर्न पर ध्यान दीजिए। ये पैटर्न आपको दिया गया है, यहाँ तक ये चार ऑप्शन आपको मिलेंगे। तीन से चार सेकंड का समय, सबसे पहले एक बार आप लोग प्रयास कीजिए। देखिए पैटर्न को अगर आप समझेंगे, सबसे पहले देखिए सात लिखा गया है यहाँ पर, यहाँ पर तेरह, यहाँ पर छह, तो सात छह तेरह मतलब कि पहले और तीसरे को जोड़ेंगे तो मिडिल वाला टर्म आपको मिल जाएगा। इसके बाद इसी प्रकार से चार और अठारह को जोड़ेंगे तो अठारह चार बाईस होता है, मिडिल वाला आपको मिल जाएगा। इसी प्रकार आपको पंद्रह और सात जोड़ना है और आंसर आपके सामने होगा। पंद्रह सात होता है बाईस, इसलिए सही ऑप्शन कौन सा होगा, पहला वाला ऑप्शन ये सही ऑप्शन होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हो तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब की बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। आज का देखिए हमारा दूसरा प्रश्न है, एक फलक की तीन विभिन्न स्थितियां आपको दिखाई गई हैं, पहली, दूसरी और तीसरी। उस चिन्ह का आपको चयन करना है जो छोटे वाले चिन्ह वाले फलक के विपरीत फलक में होगा। ठीक है, आकृति को मैं आपको जूम कर देता हूं। तीन आकृतियां हैं और नीचे मैं आपको चार ऑप्शन दिखा रहा हूं। ये छोटा वाला निशान जो आपको दिख रहा है इसके विपरीत में कौन सी चिन्ह होगा, इसे आपको डिसाइड करना है। चार से पांच सेकंड का समय है जो कि आपके लिए पर्याप्त समय है। अगर आपको और समय चाहिए तो आप वीडियो को पॉज करके आराम से लगा सकते हैं। चलिए मैं आपको बताना स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले उस आकृति का चयन कीजिए जहां पर कुछ आपको कॉमन दिख रहा है और खासकर उसी फलक में दिख रहा है। देखिए दूसरी और तीसरी आकृति को पकड़ेंगे तो यहाँ पर देखिए प्रतिशत ऊपर भी है, प्रतिशत ऊपर भी है। मतलब कि अगर आप पासे को एक साइड से देखेंगे तो इस प्रकार से दिखेगा, दूसरे साइड से देखेंगे तो आपको इस प्रकार से दिखेगा। इसका सीधा सा अर्थ ये हुआ कि डॉलर के विपरीत क्या होगा, एंड होगा। डॉलर के विपरीत एंड होगा और एट द रेट के विपरीत क्या होगा, ये छोटा वाला निशान होगा। ठीक है, आपसे पूछा क्या था, इस छोटे वाले चिन्ह के विपरीत में पूछा था, तो सही ऑप्शन हो जाएगा कौन सा, एट द रेट वाला हो जाएगा। कहां पर लिखा गया है, तीसरे ऑप्शन में लिखा गया। और एक आकृति बचती है ये प्रतिशत वाली, प्रतिशत के विपरीत, विपरीत में क्या होगा, ये हैच होगा। तो इस प्रकार से आपका पूरा पासा जो है वो हल हो जाता है और सही ऑप्शन कौन सा होगा, तीसरा वाला। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन है, दिए गए समीकरण को संतुलित करने के लिए किन्हीं दो चिन्हों को आपको आपस में बदलना है और आपको बताना है कैसे आपको आंसर 24 मिलेगा।
दो चिन्ह आपको आपस में बदलना है और वो चार ऑप्शन में आपको ये दो चिन्ह दिए गए हैं। या तो आप भाग को मल्टीपल से बदलिए और मल्टीपल को भाग से बदलिए। ये चारों ऑप्शन को आपको चेक करने होंगे। जितना तेज आपका कैलकुलेशन होगा उतनी तेज आप बता पाएंगे कि कैसे 24 आंसर आएगा, किन चिन्हों को आप आपस में बदलेंगे। चलिए प्रयास करिए, चार से पाँच सेकंड में आप जल्दी जल्दी ट्राई कर सकते हैं। कोई भी शॉर्ट ट्रिक इसकी नहीं होती है, इसे आपको बदलना ही होता है। अगर आप पहले ऑप्शन को चेक करेंगे तो इसमें आपको नहीं मिलेगा 24, दूसरे वाले ऑप्शन को रख करके चेक करते हैं। देखिए क्या क्या आपको बदलना है, मल्टीपल और माइनस को चेंज करना है। जहां जहां पर मल्टीपल होगा वहां पर हम माइनस कर देंगे और जहां पर माइनस होगा वहां पर हम क्या कर देंगे, मल्टीपल कर देंगे। तो इस प्रकार से आया। सबसे पहले हमें क्या हल करना है, भाग को हल करना है। तो यहाँ पर आ जाएगा 18। इसके बाद हमें हल करना होता है मल्टीपल को, तो छत्तीस अठारह आ जाएगा। तो अठारह दूनी छत्तीस और छत्तीस में से बारह जाएंगे तो सही आंसर कितना आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। इसका अर्थ यही है कि दूसरा वाला ऑप्शन हमारा सही ऑप्शन है। अगर हम मल्टीपल और माइनस को चेंज करते हैं आपस में तो सही आंसर हमें 24 प्राप्त होगा। कि चौथा प्रश्न है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसमें शब्दों में आपस में वही संबंध है जो संबंध नीचे दिए गए शब्द युग्म में है। यहाँ पर शब्द युग्म दिया गया है संकाय का शिक्षक से। इसी प्रकार आपको इन चार ऑप्शन में चयन करना है कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। संकाय मतलब होता है फैकल्टी, शिक्षकों के समूह को हम लोग क्या कहते हैं, संकाय कहते हैं। तो चींटियों के समूह को हम लोग क्या कहते हैं, चींटियों के समूह को हम लोग कॉलोनी कहते हैं, झुंड नहीं कहते हैं। आकाश गंगा किसके समूह कहते हैं, तारों के समूह कहते हैं। बहुखंडी इमारतें जो हैं गलत है। कॉलोनी भेड़ियों के समूह को कॉलोनी नहीं कहते हैं, झुंड कहते हैं, गलत हो गया ये भी। सही ऑप्शन होगा बेड़ा। बेड़ा जब अनेक ट्रक आपस में निकलते हैं तो उन्हें कहते हैं बेड़ा निकल रहा है, ट्रक का बेड़ा, या फिर नाव के बेड़े निकल रहे हैं, इस प्रकार से कहते हैं। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा, लास्ट वाला ऑप्शन सही शब्द युग्म होगा। देखिए पांचवा नंबर प्रश्न है, उस संख्या युग्म का आपको चार संख्या युग्म दिए गए हैं, उसका चयन करना है जो तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान लिखे गए हैं और एक असमान है, उसका चयन करिए जो असमान है। बताइए असमान संख्या युग्म का चयन करिए। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए। बढ़िया प्रश्न है, आपके रेलवे NTPC की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, रेलवे group D की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी के अदर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ये लेटेस्ट वाला आपको हम 2020 का reasoning का सेट करा रहे हैं जो कि ग्रेजुएट लेवल का है। तो आप क्षमता को अपनी नापिए, आप कितने प्रश्नों को सही कर पा रहे हैं, लास्ट में कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास कीजिएगा।
समझ में आ रहा है कैसे अट्ठाईस साठ का बन रहा है? देखिए बताना स्टार्ट करते हैं आपको, आशा करते हैं अभी तक आपने लगाने का प्रयास किया होगा। देखिए आठ दो दस होता है, इन दोनों को जोड़िए, आठ दो दस होता है ना, और इन दोनों को अंतर कीजिए, दो में से अगर आठ जाएंगे तो छः बचेगा, तो दस से छः का मल्टीप्लाई कर देंगे तो साठ आ जाएगा। समझ रहे हैं, इन दोनों संख्याओं को जोड़ना है और दोनों संख्याओं के अंतर का मल्टीप्लाई करना है। उसी प्रकार से देखिए चार दो छः होता है, चार दो छः हो गया, इनके बीच का अंतर कितना है, दो का है, तो छः दूनी बारह, बारह आ गया ना यहाँ पर। उसी प्रकार से इसे देखिए, इसके इसको जोड़ेंगे नौ तीन बारह आ जाएगा और इनके बीच का अंतर है छः का, तो बारह छंग बहत्तर, तो तीनों ऊपर वाले एक समान हो गए। अब लास्ट वाले को चेक कर लेते हैं। देखिए सात पाँच बारह हो गया दोनों को जोड़ने पर और अंतर है दो का, तो यहाँ पर चौबीस आना चाहिए था, जबकि इसने क्या लिख दिया, अड़तीस लिख दिया, तो कौन सा संख्या युग्म असमान हो गया, लास्ट वाला असमान होगा। देखिए छठवां क्वेश्चन है, arrange the following words in a logical and meaningful order. ठीक है, ये पांच आपको दिए गए हैं, लॉजिकल और मीनिंगफुल ऑर्डर में इनको आपको क्रम से रखना है। हेक्सागन, नोनागन, पेंटागन, हेप्टागन और ऑक्टागन। प्रयास करिए, मैं आपको हर सवाल में तीन से चार या फिर चार से पाँच सेकंड का समय दूंगा। चलिए सबसे पहले आप ये देखिए कि पहले कौन आता है, पहले पाँच आता है ना, तो पहले पेंटागन रखा जाएगा। पेंटागन कहाँ पर आपको मिल रहा है, लास्ट वाले ऑप्शन में आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर तीन रखा गया। सबसे पहले पेंटागन आएगा, पांच वाली आकृति आएगी, उसके बाद आता है हेक्सागन, मतलब कि छह वाली आकृति आएगी, मतलब तीन के बाद एक रखेंगे। वैसे ऑप्शन देखिए सही हो चुका है हमारा लास्ट वाला ऑप्शन। हेक्सा के बाद क्या आता है, हेप्टा आता है, सात वाली आकृति को हम लोग कहते हैं हेप्टा। इसके बाद चार आएगा, हेप्टा आया ना, इसके बाद ऑक्टा आएगा, आठ, आठ साइड वाली आकृति को हम लोग कहते हैं ऑक्टागन, तो इसके बाद पांचवा नंबर आएगा। और लास्ट में आपका नोनागन, नाइन साइड वाली आकृति होगी, उसको कहेंगे नोनागन, तो लास्ट में दो आएगा। तो आपसे क्या कह रहा था, लॉजिकल एंड मीनिंगफुल ऑर्डर। तो लॉजिकल है ना, पहले पाँच आएगा, छः आएगा, सात आएगा, आठ आएगा, तब जाकर के नौ आएगा, इसलिए सही ऑप्शन कौन सा होगा, लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन है, रक्त संबंध से क्वेश्चन आया है। अब काफी टफ क्वेश्चन भी आपके रक्त संबंध से पूछे जाने लगे हैं, जैसे कि ए प्लस बी का अर्थ है बी ए का भाई है, ए माइनस बी का अर्थ है ए बी की माँ है। इसी प्रकार चार बातें आपको दी गई हैं। नीचे आपको ये समीकरण दिया गया है, इसे हल करना है और बताना है एस का आर से क्या संबंध होगा। चलिए प्रयास करिए, आप लोग लगाना स्टार्ट करिए, हम भी आपको तीन से चार सेकंड बाद बताना स्टार्ट करेंगे। अगर आपको 25 से 25 रीजनिंग में सही करने हैं तो आपको इस प्रकार के प्रश्नों की प्रैक्टिस करके एग्जाम में अवश्य जाना होगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहीं से स्टार्टिंग करनी है पी प्लस आर से।
जैसे जैसे ऊपर दिया गया है वैसे वैसे आपको हल करते हुए चलना है। जैसे कि P प्लस आर का मतलब क्या होगा, बी ए का भाई है, मतलब कि आर जो होगा वो P का भाई होगा। अब भाई है इसका मतलब ये होगा जेंट्स, जेंट्स है तो ऊपर हम लोग प्लस लगा देंगे इसके। आगे पढ़ते हैं, आर मल्टीप्लाई टी दिया गया है, ए मल्टीप्लाई बी का अर्थ है ए बी का पिता है, इसका मतलब आर जो होगा वो टी का पिता होगा। ठीक है, टी एक जनरेशन नीचे जाएगी टी तो पिता हो जाएगा आर. टी माइनस क्यू का अर्थ है, कहां पर माइनस है, यहां पर देखिए ए बी की माँ है, इसका मतलब टी जो होगी वो क्यू की माँ होगी, मतलब एक जनरेशन और नीचे जाएंगे, टी माँ हो चुकी है मतलब लेडीज होगी टी, और क्यू उसका बेटा या बेटी हो जाएगी। आगे देखते हैं, क्यू भागे एस लिखा गया, क्यू भागे एस का अर्थ है ए बी का बेटा है, मतलब क्यू जो होगा वो एस का बेटा होगा। अब टी तो माता हो चुकी है, एस और उसका बेटा होगा, इसका मतलब है टी का विवाह जो है वो एस के साथ हुआ होगा। टी जो होगी उसकी माता होगी, एस जो है उसका पिता है। बेटा लिखा गया ना, तो माँ का भी बेटा होगा और उसके पिता का भी बेटा होगा, इसलिए टी क्यू जो होगा वो टी और एस की संतान है। इसके बाद एस प्लस यू का अर्थ क्या है, बी ए का भाई है, मतलब एस जो है वो यू का भाई है, तो एस यू का भाई हो जाएगा। अब आपसे पूछा क्या है, एस का आर से संबंध पूछा है। एस का आर से संबंध देखिए, आर ऊपर है और एस यहाँ पर है, आर से एक जनरेशन नीचे आया है, इसका मतलब टी जो है उसकी लड़की है, और टी उसकी लड़की का शादी हुई है एस से, मतलब कि एस जो है दामाद लगेगा किसका, आर का, उसकी लड़की से शादी किया ना एस, तो दामाद लगेगा। सही ऑप्शन कौन सा होगा, ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। आप जल्दी कर सकते हैं, मैं आपको समझाने का प्रयास किया है इसलिए समय लगा। आपको समीकरण को हल करना है वैसे ही हल करना है, इन चार बातों का ध्यान रख करके ऐसे आपको हल करना है, इसका आर से तुरंत संबंध आ जाएगा। देखिए आठवां नंबर प्रश्न है, चार आपको अक्षर समूह दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और जो असंगत है उसकी आपको पहचान करना है। ये चार ऑप्शन मैंने आपको जूम कर दिया है, इसमें से बताइए तीन एक समान लिखे गए हैं, एक असमान है, उसका चयन करना है आपको। प्रयास करिए आप लोग। सबसे पहले देखिए एफ से एच को देखिए, एफ हमारा होता है छठवें स्थान पर, एच होता है आठवें स्थान पर। बढ़ोतरी कितने की हुई है, दो की बढ़ोतरी हुई है। एच से के में कितना बड़ा है, तीन बड़ा है। एच होता है आठवें पर और के होता है ग्यारहवें पर, तो तीन बड़ा आठ तीन ग्यारह। के होता है ग्यारहवें स्थान पर और एम होता है तेरहवें स्थान पर, तो ग्यारह दो तेरह, तो मतलब दो तीन दो की बढ़ोतरी हुई है पहले वाले में। फिर दूसरा तीसरा चौथा चेक करते हैं, ए डी में तीन की बढ़ोतरी, डी से जी में तीन की बढ़ोतरी और जी से जे में तीन की बढ़ोतरी, इसमें तो समान तीन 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 की हुई है।
बी ई एच के को अगर आप चेक करेंगे तो इसमें भी तीन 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 की बढ़ोतरी होगी और नीचे वाले में तीन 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 की बढ़ोतरी होगी। तो असमान आपको कौन दिख रहा है? पहला वाला ऑप्शन असमान दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर दो तीन दो की बढ़ोतरी हो रही है और बाकी सभी जगह पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर तीन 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 की बढ़ोतरी हो रही है। देखिए नौवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित श्रृंखला में से प्रश्न चिन्ह की जगह पर कौन सा अक्षर समूह भरा जाएगा, इसका आपको चयन करना है। ये आपको प्रश्न चिन्ह दिख रहा होगा, यहाँ पर तीन लेटर भरे जाएंगे और उन तीन लेटर का आपको चयन करना है इन चार ऑप्शनों में से। श्रृंखला को पहचानिए, कैसे श्रृंखला आगे पीछे जा रही है, इसी से प्रश्न आपका हल हो जाएगा। चलिए बताना स्टार्ट करते हैं। देखिए बी से जेड कितना पीछे गया, दो पीछे गया, माइनस में दो पीछे गया, ठीक है। तो जेड से दो पीछे अगर आप और जाएंगे तो आगे वाली श्रृंखला आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगी। जेड से दो पीछे जाएंगे तो आपको एक्स मिलेगा, पहला स्थान एक्स का आ गया, जो कि चारों ऑप्शन में आपको एक्स दिख रहा होगा। इसके बाद आर से यू देखिए बढ़ रहा है कि घट रहा है। आर से यू जो है वो तीन स्थान बढ़ रहा है, आर होता है अठारह और यू होता है इक्कीस, तो अठारह तीन इक्कीस मतलब प्लस तीन की बढ़ोतरी हो रही है। तो यू में भी आपको तीन की बढ़ोतरी करनी पड़ेगी। अगर यू होता है इक्कीस आपका, तीन बढ़ाएंगे तो चौबीसवें स्थान पर एक्स होता है, फिर से आपको एक्स मिलेगा। इसलिए किस ऑप्शन की ओर आप जा रहे हैं, तीसरे ऑप्शन की ओर आप जा रहे हैं। तीसरा ऑप्शन सही हो सकता है यहाँ पर से। चलिए एक स्थान और मिला लेते हैं, एच से डी, एच से डी को देखिए कितना पीछे जा रहा है, एच होता है आठ, डी होता है चार स्थान पर, तो चार पीछे की ओर गया, तो डी से भी आप चार स्थान पीछे की ओर जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा, जेड मिलेगा। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, एक्स एक्स जेड, ठीक है, ये तीसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। देखिए दसवां नंबर क्वेश्चन है, जब एक दर्पण को दी गई आकृति के दाईं तरफ रखा जाता है तो सही दर्पण छवि का आपको पता लगाना है। ये आपको ऊपर आकृति दिख रही है, इसके दाईं तरफ दर्पण रख दीजिए और इन चार ऑप्शन में से चयन कीजिए कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है, ठीक है। चलिए प्रयास करिए बताने का। ये ई लिखा गया है ना, अगर आप दाईं तरफ दर्पण रखेंगे तो ऐसे हो जाएगा, इसलिए डी वाला ऑप्शन तो वैसे ही गलत हो गया। अब ये तीन ऑप्शन में आप देखिए तीर का निशान नीचे की ओर होगा, इसलिए ए ऑप्शन गलत हो गया। इन दोनों में ट्राई कीजिए, बेस तो जो त्रिभुज का है वो नीचे की ओर होगा, तो बेस नीचे की ओर होगा तो एक बार सी की ऑप्शन सही होने की संभावना ज़्यादा है। इसको तो त्रिभुज ही उल्टा कर दिया, त्रिभुज तो उल्टा होगा नहीं, इसलिए सी वाला ऑप्शन जो होगा वो सबसे सही उत्तर होगा। देख सकते हैं दाएं अगर आप दर्पण रखेंगे तो आपको सी वाली आकृति नजर आएगी। देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न है, किसी निश्चित कूट भाषा में पेन को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो उस भाषा में टी यू बी को कैसे लिखेंगे, बताइए कैसे लिखा जाएगा। पेन को ऐसे लिखा जाता है तो टी यू बी को कैसे लिखेंगे।
प्रयास करिए बताने का, समझिए। पी का नंबर कितना होता है? 16 होता है ना, तो 16 का क्या कर दिया गया? 32 कर दिया गया। ई होता है पांचवें स्थान पर, तो उसको डबल कर दिया गया, 10 कर दिया गया। एन होता है चौदहवें स्थान पर, उसको 28 कर दिया गया, मतलब जस्ट डबल कर दिए गए उनके संख्या के स्थान जो हैं। चलिए अब टी कितने स्थान पर होता है? 20वें स्थान पर होता है, उसको 40 कर दीजिए। यू किस स्थान पर होता है? 21वें स्थान पर, उसको इक्कीस दूनी बयालीस कर दीजिए। बी होता है दूसरे स्थान पर, उसको कर दीजिए डबल चौथे स्थान पर। तो 40 42 4 जहां पर भी होगा सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सही ऑप्शन हो जाएगा दूसरा वाला। देखिए 12 नंबर प्रश्न है, दी गई निश्चित कूट भाषा में हैमर को ऐसे लिखा जाता है, तो व्रेंच को कैसे आप लिखेंगे? चलिए देखिए, देखिए आप ही को सही करना पड़ेगा। जिस प्रकार से भी आप हल करना चाहते हैं उस प्रकार से आप हल कीजिए। समय अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो वीडियो को रोक करके आप अतिरिक्त समय ले सकते हैं, ठीक है। इतना समय आप लोग के लिए पर्याप्त है। मिलाते चलिए कैसे सीरीज बन रही है। देखिए एच से आई कितना बढ़ा? एक बढ़ाना, उसके बाद ए से सी हो रहा है ना, तो कितना बढ़ा? दो बढ़ा। एम से पी हो रहा है तो कितना बढ़ेगा? तीन बढ़ा होगा। और एम से क्यू हो रहा है मतलब चार बढ़ा है, तो सीरीज बढ़ रही है एक दो तीन चार से। उसी प्रकार से डब्लू को एक अगर आप आगे बढ़ाएंगे तो आपको एक्स प्राप्त हो जाएगा, आर को दो आगे बढ़ाएंगे तो टी प्राप्त हो जाएगा, ए को तीन आगे बढ़ाएंगे तो आपको एच प्राप्त हो जाएगा। एक्स टी एच कहां पर आपको नजर आ रहा है? दूसरे वाले ऑप्शन में, इसलिए सही ऑप्शन कौन सा होगा? यही वाला ऑप्शन सही होगा। देख सकते हैं तीन को हमने मिला लिया, अगर आंसर आ रहा है तो आगे मिलाने की आवश्यकता नहीं है, तीन ही अंक से आपको उत्तर प्राप्त हो जाएगा। देखिए तेरह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित आकृति में से आपको प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर क्या भरा जाएगा, इसका चयन करना है। इन चार ऑप्शनों को भी आपको देखते चलना है, ठीक है। ये चार ऑप्शन मैंने आपको दिखा दिए हैं। ये आकृति है कैसे आगे बढ़ रही है, इसके लिए आपको आराम आराम से देखना पड़ेगा। और यहाँ पर क्या भरेंगे आप, चलिए सभी प्रश्न आपको सही करने हैं और यहीं पर आपको समझते हुए चलना है किस प्रश्न में आपको दिक्कत हो रही है। देखिए इस पंचभुज को देखिए, बाहर वाले पंचभुज को ये उल्टा हो गया है और फिर क्या हुआ, सीधा हो गया, फिर उल्टा हो गया और फिर सीधा होगा, इसलिए पंचभुज जो होगा वो सीधे आकार में होगा, सबसे बाहर वाली आकृति, इसलिए डी वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा, सीधा होगा हमारा पंचभुज। उसके अंदर हम त्रिभुज को देखते हैं, पहले त्रिभुज सीधा था, उल्टा हुआ, और फिर अब क्या हो गया, चतुर्भुज हो गया, और चतुर्भुज तो ऐसे भी ऐसा रहेगा और उल्टे में भी ऐसा रहेगा, इसलिए अंदर अब की बार क्या आएगा, पंचभुज आएगा। दो में त्रिभुज था, दो में चतुर्भुज होगा, तो अगले अंदर वाले में पंचभुज होगा, और पंचभुज जो होगा वो आपका सीधा होगा, इसलिए ये वाला ऑप्शन गलत होगा क्योंकि इसके अंदर इसने क्या रखा है, चतुर्भुज रखा है। अब दो ऑप्शन बचते हैं। आप तीर की डायरेक्शन देख लीजिए, पहले राइट साइड में थी, फिर लेफ्ट में हुआ, फिर राइट में, फिर लेफ्ट में, अब की बार जो होगा राइट डायरेक्शन में होगा, इसलिए सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन जो हो जाएगा वो सही ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, आराम से देखते चलिए कहाँ कहाँ पर चेंजमेंट हो रही है, वैसे आपको आगे वाली आकृति प्राप्त हो जाएगी। देखिए चौदह नंबर प्रश्न है, उस आकृति का आपको चयन करना है जो ये आकृति जो है उसके अंदर रखी गई है, घुमाने की अनुमति नहीं है, इस आकृति को घुमा करके नहीं रखा गया है, जैसे दिख रही है वैसे ही रखा गया है। चलिए चारों ऑप्शन आपको अगर दिख जाते हैं तो देख लीजिए आप लोग चारों ऑप्शन। ठीक है, तीन ही ऑप्शन में उत्तर छुपा हुआ है, इसलिए तीन ही ऑप्शन को आप लोग देखिए। बताइए कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है, ये आकृति किसके अंदर रखी गई है, इन तीन ऑप्शन में से चूज कर लीजिए। देखिए यहां पर जाकर के देखिए, इस तीसरे वाले विकल्प में आप जाकर के देखेंगे तो यहां पर आपको ये आकृति छुपी हुई नजर आ रही होगी। ऐसे आकृति बनी हुई है ना, देखिए ये आकृति ऐसे बनी हुई है, तो यहाँ पर ये छुपी आपको नजर आएगी। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आकृति आपको छुपी ऐसे नजर आ रही है। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ये सी वाला ऑप्शन जो हो जाएगा यही सही, सही ऑप्शन हो जाएगा। आपको इसको बहुत गौर से देखना होता है अगर इस प्रकार के प्रश्न आपको सही करने हैं। ठीक है, ये सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, दिए गए पैटर्न को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर कौन सी संख्या आएगी उसको आपको चयन करना है। ये पैटर्न दिया गया है, इसको फॉलो करिए और बताइए क्या भरा जाएगा इसमें से। कुछ समझ में आ रहा है कैसे पाँच चार इकतालीस हो रहा है, नौ ग्यारह दो सौ दो हो रहा है। चलिए बताना स्टार्ट करते हैं आपको। पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस आएगा, चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह आएगा, दोनों को जोड़ लीजिए आंसर आ जाएगा इकतालीस। तो मतलब कि दोनों का स्क्वायर करके जोड़ा गया है। चलिए वैसे आपको आगे करिए, नौ नया इक्यासी होता है और ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस होता है, इसको जोड़ लीजिए आप तो आपको आंसर दो सौ दो मिल जाएगा। इसी प्रकार आपको इसे भी निकालना पड़ेगा, पंद्रह पंद्रह यम दो सौ पच्चीस होता है और छः छंग छत्तीस होता है, तो छः पाँच ग्यारह और ये आपका दो सौ इकसठ सही आंसर आ जाएगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन। ठीक है, समझ गए आप लोग? एक बार देख लीजिए, दोनों का स्क्वायर करके आपको जोड़ देना है, सही उत्तर मिल जाएगा। देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन है, दिए गए वेन आरेख में वृत्त को महिलाओं से दर्शाया जा रहा है, जो वृत्त बना हुआ है महिलाओं का गोला है। इसके बाद त्रिभुजों को शिक्षक से दर्शाया जा रहा है और आयत को अविवाहित व्यक्तियों से दर्शाया जा रहा है। तो आपको ये बताना है तो कितनी विवाहित महिलाएं शिक्षक हैं। ये रेलवे NTPC में 2016 के पेपर में इस प्रकार के काफ़ी ढेर सारे प्रश्न पूछे गए थे और रेलवे NTPC का पेपर इसी साल आपके होने की उम्मीद है। तो इस प्रकार के प्रश्नों का आप लोग तैयार अवश्य कर लीजिए, क्योंकि सीजीएल में पूछे जा रहे हैं और NTPC में पूछे जा रहे हैं, तो आप लोग इसे प्रैक्टिस करके अवश्य जाइएगा। चलिए बताइए कितना आंसर आएगा, बताना स्टार्ट करते हैं हम आपको। देखिए ये जो आयत दिख रहा है आपको, ये अविवाहित वालों का है और आपसे पूछा क्या विवाहित, तो मतलब आयत के अंदर नहीं होना चाहिए। इसके बाद वृत्त जो है महिलाओं को दर्शा रहा है, तो विवाहित महिलाएं, इसका मतलब वृत्त के अंदर का लेना है आपको, और शिक्षकों को भी लेना है, इसका मतलब त्रिभुज के अंदर का भी आपको लेना है। तो ये तीन बच रहा है, वृत्त के अंदर का तीन बच रहा है। छह को अगर हम लेते हैं तो वो त्रिभुज के अंदर नहीं था, मतलब वो शिक्षक नहीं होता, और इस आयत के अंदर का हमें लेना ही नहीं है क्योंकि ये अविवाहित है और आपसे पूछा है विवाहित, तो ऊपर के लेना पड़ेगा आपको। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, तीन वाला ऑप्शन जहां पर भी लिखा गया है वही सही ऑप्शन है। ठीक है, समझ गए आप लोग, आराम से करिएगा, सभी प्रश्न आप लोग कर सकते हैं। बाकायदे आपको एक एक प्रश्न को अच्छे से प्रैक्टिस करके जाइएगा और 25 से 25 सही करके आइएगा। देखिए सत्तर नंबर क्वेश्चन है, हृदय रोग विशेषज्ञ को जिस प्रकार से हृदय से संबंधित है उसी प्रकार से स्नायु रोग विशेषज्ञ किससे संबंधित है, बताइए। फेफड़ों से, दांत से, कान से, मस्तिष्क से। जो स्नायु रोग विशेषज्ञ होता है ना, उसे कहते हैं हम लोग मस्तिष्क का डॉक्टर। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, नीचे दी गई श्रृंखला में से प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर कौन सा अक्षर आएगा। चलिए बताइए, प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर कौन सा अक्षर आएगा। सीरीज को पहचानिए, जैसे एम हो रहा है, जैसे एम हो रहा है इसका मतलब तीन बढ़ रहा है आगे, एम से पी हो रहा है तीन आगे बढ़ रहा है, पी से तीन अगर आप आगे बढ़ाएंगे तो आपको एस प्राप्त हो जाएगा, एस, और एस से अगर आप तीन आगे बढ़ाएंगे तो आपको वी मिलेगा, वी से तीन आगे वाई मिलेगा। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ये तो सिंपल था, इसे तो आप आसानी से कर सकते थे। सही ऑप्शन है दूसरा वाला। हर प्रश्न कठिन नहीं आता है, कुछ प्रश्न आपको बहुत ही सिंपल दिए जाएंगे। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, इस देखिए पारदर्शी सीट को क्या किया गया है, एक बिंदुवर रेखा से मोड़ दिया गया है। ये सीट है, इसे यहाँ पर से मोड़ दिया गया, बीच से मोड़ दिया गया है, तो कौन सी आकृति बनेगी, चलिए, जितनी आपको दिख जाती हैं उतनी देख लीजिए, चारों ऐसे दिख जाएंगी आपको। बताइए, अगर इसको बीच से मोड़ दिया जाए ऊपर वाली आकृति को तो कौन सी आकृति बनेगी? देख पा रहे हैं आप लोग, ये जो रेखा है यहाँ पर आ जाएगी और ये जो ऐसे है अगर आप मोड़ेंगे तो ऐसे आ जाएगी। तो इसे समझ लीजिए, सही ऑप्शन जो है वो ए वाली आकृति है। अगर आप बीच से इसे मोड़ेंगे तो आप देख सकते हैं ये रेखा जो इधर से ऐसे गई है, अगले बार ये ऐसे आ जाएगी यहाँ पर केंद्र से, और ये नीचे ऐसे आ जाएगी और बीच वाली जो ये पलट करके ऐसे चली जाएगी। तो ये जो आकृति बनेगी आपको, यही आपको समझना पड़ेगा। ध्यान से देखा जाता है तभी आप इसे सही कर पाएंगे। देखिए 20 नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसका तीसरी संख्या से वही संबंध है जो दूसरी संख्या का पहले से है। मतलब दूसरी वाली संख्या का जो पहले से है वही तीसरी संख्या से ये प्रश्नवाचक चिन्ह का संबंध है। तो आपको बताना है कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। बताइए, कोई संबंध बन रहा है या फिर आपको प्रश्न में कुछ गलती दिख रही है? देखिए तिरपन का अगर आप स्क्वायर करेंगे तो आपको अट्ठाईस जीरो नौ मिलेगा, लेकिन आपको 1524 किसी का स्क्वायर करने पर आपको नहीं मिलेगा। ये थोड़ा से गलती प्रश्न को छापने में की गई है। यहाँ पर 1524 की जगह पर इसे 1024 लिखना चाहिए था। अगर ये 1024 लिखता तो 32 का स्क्वायर जो होता है वो 1024 होता है, जो कि सही ऑप्शन कौन सा है? लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन इसने दिया है, लेकिन ये किसी का स्क्वायर नहीं है। एक बार आप लोग प्रयास कीजिएगा, मेरे हिसाब से यहाँ पर 1024 होता तब जा कर के डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होता। देखिए क्या मैं आपको सही बता रहा हूँ, सही ऑप्शन इसने डी वाला ऑप्शन दिया है। देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, आठ शब्द आपको दिए गए हैं, सात शब्द किसी न किसी तरह से एक समान है और एक असंगत है, उसका आपको चुनाव करना है। जूम करते हैं और देखिए असंगत इसमें से कौन सा है। Monitor, headphone, mouse, keyboard, Windows, printer, scanner, speaker. बताइए असंगत कौन सा है इसमें से। अगर आप हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जानते हो, जिसे आप छू सकते हैं उसे कहते हैं हार्डवेयर, और जिसे आप छू नहीं सकते हैं उसे कहते हैं सॉफ्टवेयर। तो मॉनिटर, हेडफोन, माउस, कीबोर्ड और प्रिंटर, स्कैनर, स्पीकर, इन सबको आप छू सकते हैं जो कि हार्डवेयर है। जबकि विंडोज को आप छू नहीं सकते हैं, विंडोज अंदर डाली जाती है जो कि एक सॉफ्टवेयर है, इसलिए विंडोज क्या होगा? असंगत होगा। सही ऑप्शन क्या होगा? तीसरा वाला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन है। देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, ये कथन और निष्कर्ष से क्वेश्चन आया है, इंग्लिश में दिया गया है, इसे इंग्लिश में ही करने का प्रयास करते हैं। आपको बताने हैं इनमें से कौन से निष्कर्ष आपको सही नजर आ रहे हैं। सिंपल सी लैंग्वेज है इंग्लिश वाली, इसे ट्राई कर लेते हैं हम लोग। कथन में दिया गया है ऑल डॉग्स आर लायंस, मतलब सभी जो कुत्ते हैं वो क्या हैं? शेर हैं। तो कैसे आप करेंगे?
जो डॉग का गोला होगा, सभी कुत्ते क्या है, शेर हैं, तो सभी कुत्ते लायन होंगे। ठीक है, इस प्रकार से हमने बना दिया। अब क्या कह रहा है, no elephant is a lion, मतलब कोई भी हाथी जो है वो शेर नहीं है, तो एलिफेंट का जो गोला होगा हम उसको अलग बना देंगे। अब देखते हैं कौन सा निष्कर्ष हमारा सही निकल रहा है। No dog is an elephant, मतलब कोई भी कुत्ता जो है वो हाथी नहीं है, बिल्कुल सही है, हाथी तो अलग है, तो कोई कुत्ता जो होगा वो हाथी नहीं होगा। No lion is a dog, कोई भी लायन जो है वो डॉग नहीं है, ऐसा कैसे हो सकता है? कुछ लायन जो है वो डॉग हैं, इसलिए गलत हो जाएगा। सम एलिफेंट्स और डॉग, कुछ जो हाथी हैं वो कुत्ते हैं, ऐसा नहीं है, हाथी अलग है कुत्ते अलग हैं, तो ये गलत हो गया। सही ऑप्शन सिर्फ कौन सा होगा, सिर्फ ए ही फॉलो करेगा, तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, कंक्लूजन वन इज फॉलोज, सही ऑप्शन पहला वाला हो जाएगा। समझ चुके हैं आप लोग, सिंपल लैंग्वेज इंग्लिश की, डरिएगा मत आप लोग। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है, ये श्रृंखला आपको दी गई है और प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आपको बताना है कौन सी संख्या आएगी। बताइए, पचपन से अट्ठावन हुआ, अट्ठावन से चौंसठ, फिर पचासी हो गया, तो बीच में कौन सी संख्या आएगी? पचपन से अट्ठावन में कितने की बढ़ोतरी हुई है? तीन की। अट्ठावन से चौंसठ में कितनी बढ़ोतरी हुई? अट्ठावन छः चौंसठ, चौंसठ से कितना बढ़ाएंगे और फिर पचासी हो गया है, तो तीन छः और फिर नौ की बढ़ोतरी करते हैं तो कितना आ जाएगा यहाँ पर? चौंसठ नौ तिहत्तर आना चाहिए। अगर हम नौ की बढ़ोतरी करते हैं तो तिहत्तर, और फिर आगे क्या हो जाएगा? छः तीन नौ तीन बारह, तिहत्तर में से बारह और जोड़ेंगे तो पचासी आ जाना चाहिए, तो पचासी हमारा आ रहा है, इसलिए सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तिहत्तर। ठीक है, कैसे हुआ? तीन की बढ़ोतरी, छः की बढ़ोतरी, नौ की बढ़ोतरी, बारह की बढ़ोतरी, ऐसे अगर आप करेंगे तो यहाँ पर आपको तिहत्तर भरना पड़ेगा बीच में। देखिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, हमने चौबीस क्वेश्चन को रोक लिया है, इसे आपको घर के लिए देंगे, एक प्रश्न आप लोग ट्राई कीजिएगा। ये पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन है आज का। यहाँ पर आपसे कहा गया है अस्सी प्रश्नों की एक परीक्षा में सही उत्तर के लिए प्लस एक अंक दिया जाता है और गलत उत्तर के लिए माइनस एक अंक दिया जाता है। अगर किसी प्रश्न को छोड़ दिया गया हो तो उसे शून्य अंक दिया जाता है। यदि विद्यार्थी ने कुल प्रश्नों में से केवल अस्सी प्रतिशत प्रश्नों के उत्तर दिए हों और उसे बत्तीस अंक प्राप्त हुए हों तो उसने कुल कितने प्रश्नों के सही उत्तर दिए? प्रयास कीजिए, बढ़िया प्रश्न है और ये आज का चौबीस नंबर प्रश्न होगा। एक मैंने रोक लिया है इसलिए चौबीस प्रश्न बचते हैं और इसे आप लोग ट्राई कर लीजिए और फिर आपका स्कोर पूछने का हम लोग प्रयास करते हैं कि आपने इसमें से कितना स्कोर किया है।
चलिए, समय आपके पास है, चार से पाँच सेकंड का समय है, समझिए प्रश्न को। देखिए 80 प्रश्नों में उसने केवल 80 परसेंट प्रश्न किए हैं। 80 का 80 परसेंट निकालेंगे तो चौंसठ आएगा, मतलब उसने चौंसठ प्रश्नों के उत्तर दिए हैं, तो उसे मिलने चाहिए थे चौंसठ नंबर, क्योंकि एक सही उत्तर के लिए उसे एक अंक मिलता है, लेकिन उसे मिले कितने? बत्तीस अंक मिले। मतलब कि चौंसठ उसको मिलने चाहिए थे, मिले उसको बत्तीस, मतलब कि बत्तीस का लॉस हो गया उसको। और यहाँ पर आप देख रहे हैं सही उत्तर के लिए एक अंक मिलता है और गलत उत्तर के लिए एक अंक काट लिया जाता है। मतलब कि अगर एक प्रश्न वो सही करेगा तो उसे एक नंबर मिलेगा, अगर वो प्रश्न को गलत कर दिया तो एक नंबर तो उसका जाएगा ही जाएगा और साथ साथ उसका एक अंक और भी चला जाएगा। मतलब कि एक प्रश्न गलत करने पर उसे दो नंबर की हानि होगी। तो उसे हानि कितने की हुई है? बत्तीस नंबर की उसे हानि हुई, तो बत्तीस बटे दो करेंगे तो सोलह प्रश्न उसने गलत कर दिए। उसने कितने प्रश्न सही किए होंगे? उसने किए टोटल चौंसठ प्रश्न और सोलह प्रश्न उसने गलत कर दिए, तो उसने अड़तालीस प्रश्न सही किए होंगे। उसने अड़तालीस प्रश्न सही किए होंगे, यही तो आपसे पूछ रहा है। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सही ऑप्शन हो जाएगा लास्ट वाला ऑप्शन। उसने अड़तालीस प्रश्न सही किए होंगे और सोलह प्रश्न गलत कर दिए होंगे तो सोलह नंबर उसके कट गए होंगे, सोलह नंबर कट गए होंगे तो बत्तीस नंबर उसके आ गए होंगे। समझ पा रहे हैं आप लोग? चौंसठ नंबर का उसने टोटल किया और अड़तालीस प्रश्न उसने सही किए, सोलह प्रश्न गलत किए, तो सोलह घट करके बत्तीस अंक उसके बचे। समझ पा रहे हैं ना आप लोग? सही उत्तर हो जाएगा डी वाला। ये हमारे 25 क्वेश्चन जो हैं आपके S S S C G L के reasoning में पूछे गए क्वेश्चन थे, जो आपका मार्च 2020 में पेपर संपन्न हुआ था। उसके हमने आपको टोटल 24 क्वेश्चन कराए हैं। एक क्वेश्चन हमने आपसे रोक लिया है, उसे भी आप लोग देख लीजिए और घर से उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। ये क्वेश्चन आपके लिए मैं छोड़े जा रहा हूँ। ये 24 नंबर प्रश्न है, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं? गिनिएगा, चार ऑप्शन है, प्रयास कीजिएगा बताने का, 10, 12, 8, 6। चलिए ये प्रश्न मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूं और आपका कितना स्कोर हुआ है इन 24 प्रश्नों में से उसे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस प्रश्न अगर आपको आ जाता है तो 25 में आप लोग स्कोर बता सकते हैं, लेकिन मेरी आशा है कम से कम जो मीडियम लेवल के स्टूडेंट हैं वो 17 प्रश्नों को सही करें और जो अच्छे स्टूडेंट हैं हमारे वो 20 प्लस जाने का प्रयास करें, क्योंकि ये प्रश्न पत्र जो था वो मीडियम लेवल का प्रश्न पत्र था और जो फर्स्ट लेवल का आपका एग्जाम होता है टायर वन का, उसमें इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। चाहे आप NTPC का एग्जाम देंगे, चाहे group D का एग्जाम देंगे और चाहे आप एसएससी का एग्जाम देंगे, इसी प्रकार का आपको पेपर मिलेगा। तो तैयारी करके चलिए, अच्छे स्टूडेंट इसमें बीस सही करेंगे और मीडियम स्टूडेंट कम से कम सत्रह प्रश्न सही करेंगे, तभी आप देखिए reasoning जो होता है हमारे स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है अभी आप देख रहे हैं NTPC में हलचल मचने लगी है। ऐसा कहा जा रहा है कि आपका इसी साल NTPC कराने का सवाल है, तो आपको तैयारी करके चलनी है और आपको NTPC निकालना है। आप देख सकते होंगे SSC CPO SI आपका आ चुका है, उसके लिए भी आपको reasoning बढ़िया करके चलनी है। चलिए नेक्स्ट वीडियो से फिर से मुलाकात होगी। वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। किसी प्रश्न में डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। अगर आप इस सीरीज को कंटिन्यू रखने कहेंगे तो हम लगातार reasoning के आपको पेपर कराते रहेंगे। जितनी आप कहेंगे सीजीएल के आपको reasoning आपको हल करा दी जाएगी। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।